गुड मारिंग सुडेंट्स वेलकम बैक टू बीविविएन ओल्लाइन क्लासेज हम क्लास नाइन्थ में एक्वेशन और मोशन पढ़ रहे थे एक्वेशन और मोशन को अपने प्रिवस क्लास में ड्राइव किया आज क्लास में अपन उसके ओपर कुछ नियुमेरिकल करेंगे तो अपना जो फर्स्ट नियुमेरिकल है वो यह है एक मोटर बॉट स्टार्टिंग फॉम रेस्ट ओन ए लेक अक्सलरेट इन ए स्ट्रेट ला रेस्ट से स्टार्ट और कितने एक्सलरेशन है उसका ठीमीटर पर स्कूर से आजना जो कॉंस्टेंट ड्रेट और इस जो कमुंस्ट करेंगे ail-ITYão स्कूर 8 second से वो 8 second तक 3 meter per second square से athlete हो रही है तो आपको बताने है कि उसकी distance उसने कितना distance travel किया ठीक है तो मैं 3 equation यहाँ पे लिख रहा हूँ दुबारा जो अपनी 3 equation थी कौन कौन सी थी पहली equation थी अपनी क्या V equals to U plus 80 second S equals to UT plus half 80 square third 3 V square U square plus 2S यह 3 equation अपना जो first question है इसके अपनी को कौन कौन सी value given है वो अपना लिख लेते हैं ठीक है तो जो given है देखो एं motor board starting from rest rest से start हो रही है अना rest से start rest मतलब जहाँ पर velocity क्या हो जाती है 0 मतलब यहाँ से start हो रही है rest से तो initial velocity कितनी है इसकी 0 क्यों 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 क्योंकि motor board start काहां से और यह rest से मतलब पहले इसकी position क्या थी rest तो initial velocity कितनी होगी वहाँ पर 0 ठीक है फिर अपने को क्या दे रहा है एक्सल एक्सल रेट इन ए स्ट्रेट लाइन एट एक कॉंस्टेंट रेट एक्सलेशन दे रहा है कितना दे रहा है वैटा ठीक है अपने को find क्या अगरने है इसके अंदर how far how far boat travel during this time कि इस time में इस बोट ने कितना distance travel किया यह अपने को बताना है मतलब किस की वैली बतानी है s की वैली ना distance आपने ऐसी लिखते है तो आपको इन तीनों मेंसे कौन सी equation लो कि इसमें से यह सारी quantity अपने को दे रही है तो देखो अपन यह equation ले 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 second equation क्योंकि इसमें एस अपने को find करने है यू की value भी अपने को दे रखी है एक की value भी दे रखी है तो यह second equation इसके लिए सही है ठीक है तो second equation कहा है अपनी s equals to ut plus half 80 square s अपने को find करने है distance अपने को बता नहीं है कि यू कितना है 0 टी कितना है 8 वन अपन टू एक की value कितनी है 3 टी कितना है 8 उपर square है तो 8 का square s equals to यह हो गया 0 plus 1 upon 2 3 8 का square 8 into 8 2 से 8 cancel 4 time ठीक है 3 into 4 12 12 को 8 से multiple किया 96 96 और s मतलब किया distance distance की unit का होती है meter तो 96 meter मतलब 8 second में हाना 3 meter per second square के acceleration से वो कितना distance करेंगी 96 meter सब्सक्राइब करेंगी इस question में बस अपने को यह दे रखा है देखो रेस्ट में है इनिशल वेलोसिटी इतनी है शुरू यहां से हुए ना इनिशल वेलोसिटी इतनी है जीरो एक्सलरेट हो रही है कितने से 3 meter per second से कितने time के लिए 8 seconds के लिए अपने को क्या find करना है distance तो तीनों में से कौन सी equation सी है जो इस numerical के लिए सही रहेगी second equation ठीक है वो second equation अपने ली और इससे अपन स की वेल्यों calculate कर ली ठीक है यह equation अपन नहीं ले सकते क्यों क्योंकि इसके अंदर अपने को s एक तो s अपने को पूछा है इसके अंदर s नहीं है दूसरा यह equation में अपनी ले सकते क्यों इसके अंदर final velocity अपने पास नहीं है final velocity अगर इसके अंदर होती तो अपनी इस question भी ले सकते थे ठीक है तो यह अपना first numerical हो गया second numerical देखिए second a ball is gently drop from a height of 20 meter 20 meter की height से एक बोल को अपन क्या करें है drop करें निच्चे निच्चे फेक रहे है 20 meter की height से ठीक है if its velocity in increases uniformly at the rate of 10 meter per second square देखो velocity में change हो रहा है ठीक है velocity में change हो रहा है velocity में change को अपन क्या बोलते है acceleration बोलते है तो यह जो क्या दे रहा है आपने को acceleration दे रहा है दूसरा देखो इसकी unit देखो meter per second square यह किसकी unit होती है acceleration की unit ही होती है तो डायेट आपकी बार क्या कर दिया इसने डायेट नाम नहीं दिया कि acceleration आपकी बार क्या दिया velocity increase हो रहा है मतलब velocity में change हो रहा है और velocity में जो change हो था उसको पंजा बोलते है acceleration ठीक है वो दिरेख आपने को 10 meter per second square with what velocity will it strike the ground कि जो ग्राउंड पर गिरेगी तो उस टाइम उसकी वेलोसिटी क्या होगी मतलब ग्राउंड पर strike करेगी तो उस टाइम उसकी वेलोसिटी क्या होगी वह अपने को find करने है दूसरा आपने को यह बताने है after what time will it strike the ground है अपन जहां से उसको फेक रहें निचे और ग्राउंड पर जाने में इस टाइम इसके अपने को क्या बतानी है वेलोसिटी कितनी हाइड दे रहेंगी अपने को कितनी हाइड से अपन फेक रहें है 20 मीटर ठीक है और साथ में आपने को क्या दे रहा है वेलोसिटी में चेंज मतलब एक्सेलेशन दे रहा है कितना दे रहा है 10 meter per second square यह acceleration है 10 meter per second square ठीक है तो अपने को एक तो यहां से यहां तक आने में इसको बोल को कितना time लगा हूँ बताने एक तो क्या बताने है time यह बताने है यह velocity ठीक है तो अपने को जो given value है वो क्या क्या है देखो अपन यहां से इसको छोड़ रहे है यहां से इसको छोड़ रहे हैं तो यहां पर यह rest में थी यहां पर यह rest में थी rest में मतलब initial velocity कितनी होगी इसकी 0 ठीक है एक यह value ज़रे कि velocity में चेंज acceleration दे रहे है 10 meter per second square ठीक है यह क्या है distance होगी न मतलब यह distance बोलने इतना distance travel किया ग्राउंड हो न तो यह तरह से क्या होगी distance height मतलब distance s कितना दरेका अपने को 20 meter height मतलब distance होगी न h height radius यह सारी क्या है distance ही है ठीक है तो अपने को s के value कितनी दरेकी 20 meter अपने को क्या-क्या find करना है यहां की velocity मतलब यहां पे तो initial velocity होगी और यह क्या होगी final velocity मतलब अपने को final velocity find करनी है और एक अपने को time find point ठीक है तो यह इतनी value अपने को given है तीन value यह value find करनी है और यह value find करनी है तो आप तीनों में से कौन से equation चूज करोगे इस numerical के लिए ताकि एक तो final velocity आजाए और एक time आजाए तीन में से दो भी कर सकते हो जैसे कि यह देखो S अपने को direct है ठीक है U direct है A direct है तो इससे अपने को time मिल जाएगा ठीक है और final velocity के लिए अपने यह equation ले सकते है क्योंकि अपने को U भी दे रखा है A भी दे रखा है और S भी दे रखा है तो पहले final velocity निकालते है थर्ड equation से आने equation थर्ड क्या है V square U square प्लस 2S ठीक है V square अपने को find करना है initial velocity वेटा कितनी है 0 0 का square plus 2 A की वेलो कितनी है 10 S की वेलो कितनी है 20 V square 0 का square 0 2 को 10 से मल्टिपिल या 20 20 को 20 से मल्टिपिल किया 400 ठीक है V का square अटाएंगे तो क्या लगेगा root 400 का root कितना होता है 20 कितना होता है 20 और V मतलब velocity velocity क्या साइब इस या मीटर पर सेकेंड 20 मीटर पर सेकेंड स्क्वेर ये क्या आगया इसकी final velocity मतलब जब वोल ग्राउंड पर आएगी उस टाइम उसकी velocity कितनी होगी 20 मीटर पर सेकेंड स्क्वेर अब अपने को टाइम निकालने तो देखे टाइम टाइम देखे टाइम के लिए मैं फरस्ट एक्वेर से ले रहा हूँ वी यू प्लस 80 वी कितना है 20 ठीक है यू 0 एक इतना है 10 और टाइम अपने को फाइंड करना है ठीक है 20 यह कितना हो गया 10 टी हो गया ठीक है टीक है इसके मुल्टिपल में डिवाइड में आ जाएगा तो टीकोस कितना हो जाएगा 20 अपन 10 कितना हो गया 2 सेकंड तो बोल को ग्राउंट टेकाने में कितना टाइम लगेगा 2 सेकंड कितना टाइम लगेगा 2 सेकंड तो आपने जो एक्वेसिन ओव मोशन है इसके ओपर आज अपने कितनी नुमेरिल किए 2 नुमेरिकल नेश्ट ऎलास में अपने इसके ओपर और नुमेरिल करेंगे जिससे आपका यह कंसेट्ट है किसे अपलाई करना होता है वो अच्छे से आपको सुझ में आ जाए ठीक है, best of luck